में ऐतिहासिक दिन है। और अब मैं निवेदन करूंगी हमारे Secretary General Administration Department Government of India Shri Ashish More ji से कृपया वो जो अग्रीमेंट है एक बार वो आप सबको पढ़कर सुनाएंगे और उसके बाद हम हस्ताक्षर के लिए माननीय मुख्यमंत्री जी से निवेदन करेंगे।
सभी महानुभावों को विनम्र नमस्कार। With the permission of the chair, may I read out the uh, knowledge sharing agreement. The text of the agreement. Knowledge sharing agreement between the government of NCT of Delhi and the government of Punjab. The government of NCT of Delhi, hereinafter referred as GNCTD, and the government of Punjab, hereinafter referred as GOP, enter into this knowledge sharing agreement, hereinafter referred as KSA, to enable them to cooperate for the public welfare. This KSA enables the two governments to share knowledge, experience, and skills for the mutual welfare of the people of their respective territories. This KSA enables the two governments to send and receive officials, ministers, and other personnel to learn and share their knowledge, experience, and skills for public welfare. The agreement is not legally enforceable. Signed on the 26th day of April 2022 in Delhi in two originals in English language, to be signed by Honorable Chief Minister of Delhi, Shri Arvind Kejriwal ji, and Honorable Chief Minister of Government of Punjab, Shri Bhagwant Mann ji. Thank you so much. May I request the dignitaries to sign the agreement, please. Thanks.
तो विशेष रूप से पंजाब के लोगों को लख लख बधाइयाँ, एक नई शुरुआत होने जा रही है अब। बहुत बहुत आप लोगों को बधाई और शुभकामनाएं। और हम दिल्ली के माननीय मुख्यमंत्री श्री अरविंद केजरीवाल जी और पंजाब के माननीय मुख्यमंत्री श्री भगवंत मान जी अब अग्रीमेंट जो है वो एक्सचेंज करेंगे। राधा, आप देख सकते हैं कि हस्ताक्षर उस पर हो चुके हैं अब, और ये नई सौगात, नई भेंट पंजाब के लोगों को मिलने जा रही है।
हम दोनों माननीय मुख्यमंत्री जी का बहुत बहुत आभार और धन्यवाद व्यक्त करना चाहेंगे। और जैसा कि मुझे आदेश हुआ है, अब हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी प्रेस से मुखातिब होंगे, उनको एड्रेस करेंगे।
हेलो। अभी अभी हम लोगों ने आ, दोनों सरकारों ने गवर्नमेंट ऑफ पंजाब और government of NCT of Delhi ने नॉलेज शेयरिंग एग्रीमेंट साइन किया। मैं समझता हूँ कि ये अपने भारत के इतिहास में एक बहुत यूनिक किस्म का इंसिडेंट है कि सरकारें आपस में एक दूसरे से सीखने के लिए एग्रीमेंट साइन कर रही हैं। ये कहना गलत होगा कि केवल हमारी सरकार ने आज तक अच्छा काम किया। अभी तक 75 साल में ऐसे बहुत सारे वाक्य हैं जब अलग अलग सरकारों ने अलग अलग राज्यों की सरकारों ने अलग अलग पार्टियों की सरकारों ने अलग अलग समय के ऊपर बहुत अच्छे अच्छे काम किए। There are several islands of excellence across the country at different points of time and different geographies. लेकिन एक कमी रह गई जो मुझे लगता है कि पूरे देश ने उनसे बड़े स्केल के ऊपर सीखने का हमने आपस में काम नहीं किया। हम आपस में राज्यों में बटे रहे, हम आपस में पार्टियों में बटे रहे, हम आपस में एक दूसरे से सीखा नहीं हम लोगों ने। So we kept on reinventing the wheel. ये जो एग्रीमेंट है ये एक नया किस्म का है जिसमें हमने ये तय किया है कि आज दिल्ली के अंदर और स्वास्थ्य के अंदर जो अच्छा काम हुआ उसकी चर्चा पूरे देश में हो रही है, पूरी दुनिया के अंदर हो रही है। दो दिन से पंजाब के मुख्यमंत्री मान साहब दिल्ली के दौरे पे हैं अपनी पूरी टीम के साथ, उनके education minister, health minister, chief secretary साहब, उनके हेल्थ और एजुकेशन डिपार्टमेंट के ऑफिसर्स, वो सब लोग कल उन्होंने स्कूल भी देखे, हॉस्पिटल्स भी देखे, मोहल्ला क्लिनिक भी देखे। और एक इच्छा है कि पंजाब के अंदर भी जैसे दिल्ली में काम हुआ, दिल्ली से सीख के पंजाब में काम किए जाएं। पंजाब के अंदर भी बहुत अच्छे काम हुए और आने वाले समय में होंगे। उन कामों से सीख के दिल्ली सरकार उनसे सीख के दिल्ली के अंदर उनको लागू करेगी। तो हमारा मकसद है जब हम आपस में सब लोग एक दूसरे से सीख के आगे बढ़ेंगे तभी देश तरक्की करेगा, तभी हम सब मिलके तरक्की करेंगे। तो मैं समझता हूँ ये नॉलेज शेयरिंग एग्रीमेंट एक मील का पत्थर है अपने भारत के इतिहास में और बहुत बड़ा डेवलपमेंट है। और मान साहब अपनी पूरी टीम के साथ दो दिन के दौरे पे हैं। मैं उनसे निवेदन करूंगा कि उनके क्या एक्सपीरियंसेस रहे वो भी थोड़ा शेयर करें।
बहुत बहुत शुक्रिया जी। देश के क्रांतिकारी मुख्यमंत्री, देश के क्रांतिकारी शिक्षा मंत्री मनीष जी, क्रांतिकारी हेल्थ मिनिस्टर दिल्ली के सत्येंद्र जैन जी, पंजाब सरकार के newly appointed health minister doctor Vijay Singla ji, education minister Gurmeet Singh Meet Hayer, chief secretaries दोनों स्टेट्स के, और जितने भी सेक्रेटरी डिपार्टमेंट्स के यहाँ पे आए हैं, सबका बहुत बहुत धन्यवाद। मीडिया सारा पंजाब से, दिल्ली से, प्रिंट मीडिया, सोशल मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, जिस भी मंच को आप रिप्रेजेंट करते हैं, सबका स्वागत है। जैसा कि अरविंद केजरीवाल जी ने बताया, ये नॉलेज शेयरिंग एग्रीमेंट है, जिसको आप हिंदी में लिखना हो तो ज्ञान का आदान प्रदान, ਪੰਜਾਬੀ ਚ ਕਹਿਣਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਗਿਆਨ ਦਾ ਤਬਾਦਲਾ। ਆਪਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿਆਣੇ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਚੰਗੀ ਚੀਜ਼ ਜਿੱਥੋਂ ਵੀ ਮਿਲੇ ਸਿੱਖ ਲੈਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਹਮੇਸ਼ਾ ਸਟੂਡੈਂਟ ਰਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਸਿੱਖਣ ਲਈ ਤਿਆਰ। कई बार छोटे बच्चे से भी बहुत कुछ सीखा जा सकता है, कई बार बुजुर्गों का एक्सपीरियंस भी बहुत काम आता है। कल हमने मोहल्ला क्लिनिक, स्कूल और हॉस्पिटल देखे, और क्योंकि एज एन आर्टिस्ट जब मैं विचरता था तो पूरी दुनिया में शोज वगैरह करने के लिए जाते थे, तो हमने कनाडा अमेरिका के हॉस्पिटल, उनके स्कूल भी देखे हैं। लेकिन जो टेक्नोलॉजी यहाँ पे दिल्ली में, जो कॉन्फिडेंस बच्चों का दिल्ली में देखा गया, इसी लेवल को हम नेक्स्ट लेवल पे ले जाके यहाँ से सीख के पंजाब में लागू करना चाहते हैं।
Punjab में उन्नीस हजार से ज़्यादा स्कूल हैं, गवर्नमेंट स्कूल, और तेईस लाख के आसपास बच्चे हैं। यहाँ पर अठारह लाख बच्चे हैं हजार से ग्यारह सौ स्कूलों में। तो हमारे पास स्कूलों की ज़मीन, पंचायत की ज़मीन, बहुत कुछ पड़ा है। हम बड़े बड़े प्लेग्राउंड बना सकते हैं। पंजाब स्पोर्ट्स के लिए पहले जाना जाता था, उसके बाद कुछ सरकारों ने ऐसा किया कि पंजाब जो है उसको नज़र लग गई। और पंजाब के हॉस्पिटल जो हैं उनका बहुत बुरा हाल है। डॉक्टर्स हैं, टीचर्स भी हैं, लेकिन इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है। अगर मैं एमपी लैड से कोरोना के समय वेंटिलेटर देता था तो वेंटिलेटर हमें किसी बड़े हॉस्पिटल को दान देना पड़ता था, क्योंकि जो डिस्ट्रिक्ट लेवल के हॉस्पिटल्स हैं वहां वेंटिलेटर चलाने के लिए डॉक्टर नहीं है, स्पेशलिस्ट नहीं है। मैं एसी और एम्बुल वेंटिलेटर वाली एम्बुलेंस देना चाहता था, लेकिन उन्होंने मना कर दिया जी कोई फायदा नहीं, हमारे पास ड्राइवर नहीं है, हमारे पास स्पेशलिस्ट नहीं है, जो एनेस्थीसिया का चाहिए एक, उसके लिए वेंटिलेटर के लिए वेंटिलेटर ऑपरेटर डॉक्टर चाहिए। तो यहां आके देखा कैसे बारह-बारह ऑपरेशन थिएटर्स एक लाइन में, कल राजीव गांधी हॉस्पिटल में हम गए थे, कैसे जनरल वार्ड जो है वो आईसीयू से भी बढ़िया बना रखा है, कोई भी आके वहां जो है इलाज करवा सकता है। और किसी हॉस्पिटल से, हम दो तीन हॉस्पिटल में गए थे, मतलब आमतौर पे आप हॉस्पिटल में जाओगे, सरकारी हॉस्पिटल में, तो दवाई, दवाई की वो आती है सुगंध, कुछ आपको सरकारी हॉस्पिटल में पंजाब में तो जो एमआरआई मशीनें हैं उनमें कबूतरों के घोंसले भी हैं, नहीं ध्यान दिया गया। ऐसे स्कूल हैं, स्कूलों को बाहर से बहुत चमका दिया गया और लिख दिया गया स्मार्ट स्कूल। बाहर से रंग करने से स्कूल स्मार्ट नहीं बनेगा, अंदर क्या सीख के आ रहे हैं बच्चे, हम इस पे ध्यान देंगे। क्योंकि कैंसर पर आयोडेक्स लगाकर आप उसका इलाज नहीं कर सकते, उसके लिए तो कीमोथेरेपी चाहिए। तो एजुकेशन और हेल्थ हमारा प्रायोरिटी है दिल्ली सरकार का भी, और हमने वादा किया जो पंजाब में उसमें भी।
तो ये नॉलेज शेयरिंग एग्रीमेंट है और नॉलेज लेने के लिए कुछ हमारे जो विपक्षी हैं वो कह रहे हैं जी ये तो पता नहीं पंजाब सरकार ने पता नहीं कौन सा एग्रीमेंट पे साइन साइन कर दिए, ये तो जी पता नहीं क्या हो गया। ये सिर्फ नॉलेज शेयरिंग एग्रीमेंट है। खेती में पं, खेती पंजाब में बहुत ज़्यादा एग्रेरियन स्टेट है। जो हम खेती में काम करेंगे, अच्छे काम करेंगे, तो यहाँ से खेती मंत्री या खेती के जो ऑफिसर्स हैं वो पंजाब आ सकते हैं, वो वहाँ से सीखकर दिल्ली में लागू कर सकते हैं। और इसके लिए सीखने के लिए कोई अच्छी चीज हमें इटली भी जाना पड़े जाएँगे, हमें किसी और स्टेट में जाना पड़े जाएँगे, किसी और को आना पड़े आएँगे। सिंगापुर की कोलैबोरेशन से बहुत से प्रोजेक्ट चल रहे हैं दिल्ली में। हमारे टीचर्स को फिनलैंड, दिल्ली के फिनलैंड और कैम्ब्रिज भेजा गया सीखने के लिए, और उन्होंने आके यहाँ पे ऐसा कमाल के आइडियाज दिए, फुल ऑफ आइडियाज वहाँ से लेके वो फुल ऑफ आइडियाज होके वहाँ से लैस होके आए और यहाँ के स्कूलों का कायापलट कर दिया। तो हमारा मकसद है पंजाब को दोबारा पंजाब बनाना। हम भी कल कल हम गए स्कूल में, पूछा बच्चों से क्या बनना है, कोई कह रहा है मैं डॉक्टर बनना है, कोई मैं कह रहा है मैं जेई करूँगा, कोई कहता है मैं नीट में जाऊँगा। एक लड़की ने कहा मैं तो एनडीए में जाऊँगी, बड़ा अच्छा लगा। और एनडीए के लिए पंजाब जाना जाता था पहले कि हमारे बहुत से जो जर्नैल, बड़े बड़े खिलाड़ी, बड़े बड़े जो फौज में ऑफिसर्स पंजाब के थे। तो पंजाब को दोबारा पंजाब बनाना है, हमें कैलिफोर्निया, लंदन, पेरिस नहीं बनाना, हमें तो पंजाब ही वापस हो जाए हमारा, जो हंसता खेलता गिद्दे भंगड़े करदा, ਮੇਲਿਆਂ 'ਚ ਜਾਂਦਾ, किसान खुश। आज किसान खुदकुशी कर रहा है पंजाब का, किसी को यकीन ही नहीं होता कि पंजाब का किसान भी खुदकुशी कर सकता है, क्योंकि कुछ किए ही नहीं, नाम का किया, ये कर देंगे वो कर देंगे, कुछ नहीं हुआ, कर्जई हो गया किसान। हम खेती के लिए बहुत अच्छे आइडियाज लेके आ रहे हैं। हमारा वाटर लेवल जो है वो बहुत नीचे जा रहा है, उसके लिए हम बहुत अच्छी अच्छी प्लानिंग्स लेके आ रहे हैं। कल मैं पावर मिनिस्टर को मिला था, तो फसलों का विभिन्नता लाएँगे और फसलें बीजेंगे जो पानी कम जिसमें इस्तेमाल होता हो। तो ये नॉलेज शेयरिंग एग्रीमेंट में हम हेल्थ, एजुकेशन, बिजली, जब 2015 में ओथ ली थी अरविंद केजरीवाल जी ने तो देश में सबसे ज़्यादा महंगी बिजली थी दिल्ली में। आज देश से में सबसे ज़्यादा सस्ती है और प्राइवेट कंपनियां हैं। हमारे यहाँ तो बिजली बनती है, दिल्ली तो बिजली बनाती भी नहीं है। तो कैसे किया, इसके लिए हम रोड मैप तैयार करेंगे। तो ये नॉलेज शेयरिंग एग्रीमेंट पे साइन करके मुझे आज बहुत खुशी हुई कि पंजाब के सुनहरे भविष्य के लिए, ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਸੋਹਣੇ ਭਵਿੱਖ ਵਾਸਤੇ, ਚੰਗੇ ਭਵਿੱਖ ਵਾਸਤੇ ਜਦੋਂ ਕਿਤੇ ਹਿਸਟਰੀ ਹਿਸਟਰੀ 'ਚ ਗੱਲ ਚੱਲੂਗੀ ਤਾਂ ਸਾਡਾ ਵੀ ਕਿਤੇ ਛੋਟਾ ਮੋਟਾ ਨਾਮ ਆਊਗਾ ਕਿ ਇੱਥੋਂ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਹੋਈ ਸੀ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪੰਜਾਬ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਤਰੱਕੀਆਂ ਦੀਆਂ ਪੌੜੀਆਂ ਚੜ੍ਹਦਾ ਗਿਆ, ਚੜ੍ਹਦਾ ਗਿਆ। ਸੋ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਹੈ, ਮੈਂ ਸਾਰੇ ਪ੍ਰੈਸ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਤੇ ਜੇ ਕੋਈ ਸਵਾਲ ਹੈ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ।
आपने सर हेल्थ एजुकेशन और बिजली की बात की और किन किन डिपार्टमेंट्स में नॉलेज शेयर होगा?
ਜੋ ਵੀ ਜੋ ਜੋ, ਜੋ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ, जो भी हमें चाहिए।
आपस आपस में करेंगे। जैसे अभी इन्होंने कहा कुछ चीज़ें हमें सीखनी है पंजाब से जिससे दिल्ली के लोगों की तरक्की हो, कुछ चीज़ें पंजाब सीखेगा दिल्ली से जिससे पंजाब के लोगों की तरक्की हो। हम सब लोग एक दूसरे से सीखेंगे तभी तो देश की तरक्की होगी। बिल्कुल बन पाएगा, आप इंतज़ार कीजिए, बिल्कुल बनेगा। उसको भी करेंगे। जैसे दिल्ली में पिछले सात साल में हमने लगभग 12 लाख रोजगार तैयार किए। इस बार हमने पूरा रोजगार बजट दिया जिसमें एक खाका तैयार दिया गया है जिससे 20 लाख रोजगार आ, लोगों को दिए जाएंगे। मान साहब ने अभी नई नई सरकार संभाली है, थोड़ा वक्त दीजिए, ये भी।
इंडस्ट्री को भी हम अप्रिशिएट कर रहे हैं, आइए माहौल देंगे आपको, आप आपसे कोई प्रॉफिट में हिस्सा नहीं मांगा जाएगा, कोई माफिया राज खत्म कर देंगे तो यूथ को काम मिलेगा। तो हमारा यूथ जो है वो बहुत टैलेंटेड है, तो जॉब्स के लिए भी हम रोड मैप तैयार कर रहे हैं और ड्रग्स के आपने बात की है, उसके लिए भी हम थ्री लेयर फोर लेयर एक प्रोग्राम तैयार कर रहे हैं ताकि हम पंजाब को तंदुरुस्त पंजाब और ਹੱਸਦਾ ਖੇਡਦਾ ਪੰਜਾਬ ਬਣਾ ਸਕੇ।
ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਲਈ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਿਹੜੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਉਹ ਹੈ ਪੈਸਾ। ਪੈਸਾ ਕਿੱਥੋਂ ਆਊਗਾ, ਕਿਵੇਂ ਕਰੋਗੇ, ਉਹਦਾ ਰੋਡ ਮੈਪ ਕਿਵੇਂ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ?
ਬਿਲਕੁਲ ਪੈਸਾ ਬਜਟ ਜਿਹੜਾ ਹੈ, ਜੋ ਦਿੱਲੀ ਸਰਕਾਰ 25% ਬਜਟ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਤੇ ਲਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਸਾਡੇ ਇੱਥੇ 2% ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਬਜਟ ਮਾਫੀਆ ਰਾਜ ਖਤਮ ਕਰਕੇ ਬਜਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੈਸਾ ਆਊਗਾ। ਔਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਐਨ ਆਰ ਆਈਜ਼ ਦੇ ਸਾਨੂੰ ਫੋਨ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਮਤਲਬ ਅਸੀਂ ਪਿੰਡ ਪਿੰਡ ਅਡਾਪਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਕੋਈ ਸਕੂਲ ਅਡਾਪਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਹਸਪੀਟਲ ਨੂੰ ਅਡਾਪਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਪਿੰਡ ਦਾ ਸਕੂਲ ਬਣਾ ਦਿਓ ਵਧੀਆ, ਤੇ ਜੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋਗੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਯਕੀਨ ਬਣ ਗਿਆ ਕਿ ਹਾਂ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਪੈਸਾ ਹੈ ਉਹ ਜੇ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਦੇਵਾਂਗੇ ਤਾਂ ਉਹ ਕਿਤੇ ਜਾਊਗਾ ਨਹੀਂ ਇੱਧਰ ਉੱਧਰ, ਜੇ 100 ਰੁਪਇਆ ਦੇਣਗੇ ਤਾਂ 101 ਰੁਪਇਆ ਬਣਾ ਕੇ ਅਸੀਂ ਲਾਵਾਂਗੇ। ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬ ਨੇ, ਇੱਕੋ ਹੀ ਸਟੇਟ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਕਈ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਵਸਦੀ ਹੈ। ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੈਨਕੂਵਰ ਪੰਜਾਬ ਹੈ, ਟੋਰਾਂਟੋ ਪੰਜਾਬ ਹੈ, ਕੈਲੀਫੋਰਨੀਆ ਪੰਜਾਬ ਹੈ, ਮੈਲਬਨ ਪੰਜਾਬ ਹੈ, ਲੰਡਨ ਪੰਜਾਬ ਹੈ, ਸਿਡਨੀ ਪੰਜਾਬ ਹੈ, ਆਕਲੈਂਡ ਪੰਜਾਬ ਹੈ, ਔਰ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਐਸ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਮਦਰਲੈਂਡ ਵਾਸਤੇ ਜਾਨ ਦੇਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਨੇ। ਸੋ ਉਹ ਵੀ ਸਾਡੀ ਹੈਲਪ ਕਰਨਗੇ, ਪਰ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਇਹੀ ਮੰਗ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਲੀਗਲ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਜੋ ਵੀ ਆਰਬੀਆਈ ਦੇ ਥਰੂ ਜੋ ਜਿਵੇਂ ਵੀ ਹੋਊਗਾ ਉਹ ਵੀ ਕਰਾਂਗੇ, ਪਬਲਿਕ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਜ਼ਰੂਰ ਪਾਵਾਂਗੇ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਮੀਦ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੇ ਪਿੰਡ ਦਾ ਸਕੂਲ ਜੇ ਮੈਂ ਬਣਾਤਾ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਸਕੂਨ ਮਿਲੂਗਾ, ਤਾਂ ਇਸ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੀ ਕਰਾਂਗੇ ਤੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲੇ ਵੀ ਬਜਟ ਹੈਗਾ ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ।
सर कितना लगेगा क्योंकि चुनावी मुद्दा भी रहा है एजुकेशन मनीष जी खुद गए थे पंजाब में स्कूल देखने के लिए तो इसमें प्रोसेस में कितना वक्त लगेगा कि जब हम कह सकें कि पंजाब के स्कूल बदल गए पंजाब के अस्पताल बदल गए शुरुआत कब से होगी और कितना टाइम आपको लगेगा?
पांच
कल से कल से शुरुआत हो जाएगी। आज हम जा रहे हैं और 117 स्कूल और 117 मोहल्ला क्लिनिक पहले हर हर कंस्टिट्यूंसी में एक एक बना के उसका रिव्यू करेंगे।
और पांच साल लगेंगे, पांच साल की सरकार मांगी है, ये मत बोल देना कल जाके कि स्कूल ठीक नहीं।
नहीं, कल से शुरू कर देंगे, टाइम आगे बनने में इंफ्रास्ट्रक्चर में कितना लगेगा।
कल से शुरुआत हो जाएगी, कल से।
इसके लिए डेडलाइन क्या है? 117 स्कूल डेडलाइन क्या होगा?
है जी।
एसवाईएल का मुद्दा बहुत ज्यादा सरगर्म है, उसको कैसे दिल्ली और पंजाब गवर्नमेंट करेंगे? सही
सारों को मिलके समाधान निकालना है, राजनीति नहीं करनी। इसमें केवल दिल्ली और पंजाब की सरकार नहीं, केंद्र सरकार इन्वॉल्व है, हरियाणा सरकार इन्वॉल्व है, पंजाब इन्वॉल्व है, कोर्ट्स इन्वॉल्व हैं, सबको मिलके समाधान निकालना पड़ेगा, राजनीति बंद करनी पड़ेगी। अगर आप ये सोचो कि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर एक प्रश्न के जवाब में इसका समाधान मिल जाएगा, तो एक प्रश्न के जवाब में तो इसका समाधान नहीं मिल सकता। सबको अच्छी नीयत के साथ बैठना पड़ेगा, समाधान निकालना पड़ेगा, देश के हित के लिए समाधान निकालना।
सर एक एक सवाल ये है कि इस नॉलेज शेयरिंग एग्रीमेंट की जरूरत क्यों पड़ी? क्योंकि आप लोग एक ही पार्टी के हैं और आप आप बताते हैं कि छोटे भाई हैं आपके, तो एक्सपीरियंस और नॉलेज तो वैसे भी शेयर कर सकते हैं, तो जरूरत क्यों है इस एग्रीमेंट की?
इसको फॉर्मलाइज कर दिया और ये दूसरों के लिए भी एक एग्जाम्पल बनाया। मैं आपको एक छोटा सा उदाहरण देता हूं। कहते कहा, कहा, कहा जा रहा है और मैंने खुद भी कुछ लोगों को भेजा, इंदौर देश का बहुत खूबसूरत शहर बन गया है, साफ सफाई हो गई है।
इंदौर में बीजेपी की सरकार है, दिल्ली में भी एमसीडी में बीजेपी की सरकार है, उनको भी नॉलेज शेयरिंग करनी चाहिए थी और दिल्ली को भी साफ कर लेते। अगर इंदौर के अंदर अच्छा काम हो रहा है, पूरे देश में होना चाहिए ना, क्यों नहीं होना चाहिए? कल को अगर हम एमसीडी का चुनाव जीते तो मैं अपने अफसरों को भी और मैं भी खुद इंदौर घूम के आऊँगा और इंदौर के साथ नॉलेज शेयरिंग करेंगे। हम सारे मिलके एक देश की तरह क्यों नहीं काम कर सकते? अलग अलग पार्टियों में अलग अलग राज्यों में क्यों बटे हुए हैं हम लोग? तो ये भी एक एग्जाम्पल है, एक अच्छी प्रैक्टिस है कि नॉलेज शेयरिंग करेंगे अब सब लोग सीखेंगे इससे।
अरविंद जी, किसी और स्टेट के साथ भी आपकी बातचीत चल रही है?
जो कहेगा हम उसके लिए तैयार हैं। जो कहेगा, जैसे अभी आपने अच्छा प्रश्न पूछा, भाई हम तो एक ही पार्टी की सरकार है, हम तो वैसे भी कर लेते, लेकिन अब एक ये डॉक्यूमेंट बन गया, दूसरी पार्टी की भी सरकार मान लीजिए कल आके कहती है, हम कह सकते हैं जी ऐसा नॉलेज शेयरिंग आपसे भी कर लेते हैं, सबके साथ कर सकते हैं, सबके लिए एक एग्जाम्पल बन गया, अच्छा एग्जाम्पल है।
विपक्षी पार्टियाँ बुलडोजर राज चला रही हैं, उसका काउंटर है क्या?
आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस दो सरकारों के बीच में है, राजनीतिक प्रश्न नहीं होंगे।
सर, इसी में एक एडिशन है जो पहला सवाल पूछा गया, your opponents will also question that you are setting a new precedent, new pipeline, and this is beyond the traditional pipelines, and they will also ask this question that how is the government in Punjab being run, uh, you know, from Delhi? There, there will be such allegations.
अब जैसे ये स्कूल हमने दिल्ली में अच्छे करे, ये फिनलैंड गए थे, अब कोई कहे दिल्ली सरकार तो फिनलैंड से चल रही है तो, तो बे, बेवकूफ़ी होगी। ये यूरोप के कई देशों में घूम के आए, ये कई जगह जगह घूम के आए, उससे इन्होंने सीखी नई नई प्रैक्टिसेस सीखी कि एजुकेशन की क्या प्रैक्टिसेस है। कोई कहे दिल्ली की सरकार तो फिनलैंड से चल रही है, इटली से चल रही है, लंदन से चल रही है, तो हमें तो स्कूल अच्छे करने हैं, पंजाब के स्कूल अच्छे करने हैं।
तो बेईमान।
दिल्ली के जैसे स्कूल अच्छे हुए पंजाब के भी स्कूल अच्छे होंगे तो लोगों की तरक्की होगी।
मान साहब, कांग्रेस और अकाली दल कह रही है,
अब स्टालिन साहब आए थे, कोई कहे कि तमिलनाडु की सरकार जो है वो दिल्ली से चल रही है, तो थोड़ा सा ज़्यादा ही हो जाएगा।
कांग्रेस और अकाली लगातार ट्वीट्स कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि ये फोटो अपॉर्चुनिटी है, पॉलिटिकल ड्रामा है। जब मान साहब एमपी थे तो कभी दिल्ली के स्कूल नहीं गए देखने के लिए।
मैं, मैं, मैं पहले भी आता था,
एक वो लोग आपको आरोप लगा रहे हैं।
उनको कहने दीजिए, उनको कहने दीजिए, चिंता मत कीजिए।
उनको कहने दीजिए। उन्होंने, उन्होंने कहा, चरणजीत चन्नी जी ने कहा कि नंबर वन पे आ गए हम एजुकेशन सिस्टम में। तो मनीष जी ने कहा क्यों ना देख के आए भी, अच्छा अच्छे स्कूल बन गए पंजाब में। दो स्कूलों में गए, तीसरे स्कूल में जाते समय तब तक एजुकेशन मिनिस्टर का फोन आ गया था डीओ को कि स्कूल सारे बंद कर दो, किसी दिल्ली वाले को अंदर नहीं घुसने देना। अगर इतने अच्छे हैं तो देखने क्यों नहीं देते भाई? और ये दिल्ली सरकार हमें बुला रही है, देखो कौन सा स्कूल देखना, कहाँ जाना, देखो। इसका मतलब उन्होंने नहीं किया, इसका मतलब उनको पता है अंदर का, अंदर की हालत क्या है, तो इसीलिए उन्होंने बैन ही कर दिया कि मनीष सिसोदिया जी या कोई दिल्ली से टीम पंजाब के किसी स्कूल में आ नहीं सकती। हम कहते हैं आज, आज से जब, जब हमारा पहला पायलट प्रोजेक्ट तैयार हो जाएगा, स्कूल बन जाएँगे, हम बुलाएँगे उनको, चन्नी साहब को, आइए आप देखिए यही स्कूल, स्कूल है, उनके हल्के में भी तो बनेंगे ना। तो ये सिर्फ उनका जो है गलत फहमी है उनको कि हम ये कर लेंगे, वो कर लेंगे। जो कांग्रेस जो है, वो 18 सीटों पे सिमट गई है। उनकी अपने झगड़े, अपनी लड़ाई ठीक कर लें। हम हम तो लड़ने नहीं आए, हम तो पंजाब को ठीक करने आए।
Thank you thank you so much.
बहुत बहुत धन्यवाद दिल्ली के माननीय मुख्यमंत्री श्री अरविंद केजरीवाल जी, पंजाब के माननीय मुख्यमंत्री श्री भगवंत मान जी और हमारे दिल्ली के उप मुख्यमंत्री श्री मनीष सिसोदिया जी, अन्य मंत्रीगण व सभी मान्यगणों का बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद। साथ ही हमारे मीडिया के जितने मित्रगण हैं, आप सबका भी बहुत बहुत आभार और धन्यवाद व्यक्त करना चाहेंगे। इसी के साथ ये कार्यक्रम संपन्न होता है। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।